परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट टॉपिक है महत्वपूर्ण अनुच्छेद। पिछले टॉपिक्स में मैंने कवर किया था विदेशी स्रोत। अब और भी ऐसे ही नए टॉपिक्स रिवीजन करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देखते हैं महत्वपूर्ण अनुच्छेद के कुछ इम्पोर्टेंट्स पॉइंट। हमारे संविधान में कुल 22 भाग हैं और प्रारंभ में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। भाग एक में जो कि राज्यों के संघ के बारे में जहाँ वर्णन मिलता है, अनुच्छेद एक कहता है भारत राज्यों का संघ होगा। यह प्रश्न कितने बार पूछ चुके हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है। अनुच्छेद दो, राज्य निर्माण, नए राज्यों का प्रवेश। अगर कोई दूसरे देश के राज्य पर, क्षेत्र पर हमारे देश का अधिकार हो जाता है और वह हमारे देश में सम्मिलित हो जाती है तो वह अनुच्छेद दो के अंतर्गत राज्य का निर्माण होगा। लेकिन हमारे देश के ही राज्य के नामों में परिवर्तन, उसके क्षेत्र में परिवर्तन किया जाएगा तो वह अनुच्छेद तीन से होगा। भाग दो, जिसमें अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक है और नागरिकता का वर्णन दिया गया है। भाग तीन में बारह से पैंतीस अनुच्छेद तक है और उसमें मूल अधिकार का वर्णन किया गया है, जो हम अगले टॉपिक्स में कवर करेंगे डिटेल्स। भाग चार, जो अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है, जिसमें राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किया गया है और उसी में भाग चार के क, जो अनुच्छेद इक्यावन के क, जो मूल कर्तव्यों का वर्णन। भाग पाँच, जो कि अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक का वर्णन है, संघ की शासन व्यवस्था के बारे में वर्णन किया गया है। राष्ट्रपति से संबंधित प्रश्न प्रायः पूछे जाते हैं, जिसके कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद के बारे में रिवीजन करेंगे। अनुच्छेद बावन, जिसमें क्या गया है, राष्ट्रपति का एक पद होगा। अनुच्छेद तिरपन, उसके राष्ट्रपति की शक्ति और उसके कार्य का विवरण किया गया है। अनुच्छेद चौवन, निर्वाचन, कि राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे किया जाएगा, कितना उम्र होगा। अनुच्छेद इकसठ, जिसमें महाभियोग, राष्ट्रपति को हटाया कैसे जा सकता है बीच में। कार्यकाल तो पाँच वर्ष है, लेकिन अगर बीच में उस उन्हें भी हटाया जा सकता है यदि महाभियोग के द्वारा, वह अनुच्छेद इकसठ के अंतर्गत आता है। तो ये चार काफ़ी महत्वपूर्ण। फिर अनुच्छेद बावन में बहत्तर, क्षमादान, राष्ट्रपति क्षमादान कर सकते हैं, वह अनुच्छेद बहत्तर के अंतर्गत है। अनुच्छेद पचासी, लोकसभा का विघटन राष्ट्रपति के द्वारा किया जा सकता है, सत्रावसान जिसे कहते हैं, वह अनुच्छेद पचासी के द्वारा। अनुच्छेद 123 ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, अध्यादेश 123, 1 2 3, ये अध्यादेश क्या होता है? राष्ट्रपति के द्वारा स्वयं कानून पारित कर दिया जाता है, नया कानून बना दिया जाता है। जब कोई सत्र न चल रहा हो तब यह राष्ट्रपति के द्वारा विशेष परिस्थिति में ऐसा किया जाता है। अनुच्छेद 143 सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए बाध्य नहीं है, उन्हें सलाह अच्छा लगेगा तो उसका वह प्रयोग कर सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेने का इनका अधिकार वह अनुच्छेद 143 से है। उपराष्ट्रपति के बारे में अनुच्छेद तिरसठ, जिसमें उपराष्ट्रपति का एक पद होगा, वह चौसठ में बताया गया है कि राज्य सभा के जो उच्च सदन राज्यसभा है उसके सभापति होंगे और इन्हीं के लिए उन्हें वेतन भी दिया जाता है। यह प्रश्न भी महत्वपूर्ण है कि राज्यसभा के सभापति कौन होते हैं, वह उपराष्ट्रपति होते हैं। यह अनुच्छेद चौसठ के द्वारा वर्णित है। प्रधानमंत्री के दो महत्वपूर्ण अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर। चौहत्तर में प्रधानमंत्री के बारे में दिया गया मंत्री परिषद का प्रावधान है, जिसमें कि पचहत्तर में है मंत्री परिषद के प्रधान यानी मुख्य कौन होंगे, वह प्रधानमंत्री होंगे। मंत्री परिषद का प्रावधान इसलिए किया गया है जो कि राष्ट्रपति को सलाह दे सकते हैं। संसद जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, संसद का गठन अनुच्छेद 79 उनासी, अनुच्छेद 80 राज्यसभा का गठन और इक्यासी में लोकसभा का गठन। कि संसद के दो सदन, राज्यसभा उच्च सदन, लोकसभा निम्न सदन। तो पहले 80 में राज्यसभा, फिर इक्यासी में लोकसभा का गठन। कब अनुच्छेद 100 सदनों में मतदान, अध्यक्ष का मत निर्णायक मत के रूप में भी इसमें आता है, जिसमें कि अगर 50-50 मत आ गया हो किसी कानून के लिए तो अगर उसमें निर्णायक मत देना होगा तो वह देंगे लोकसभा के स्पीकर। 105 में संसदीय विशेषाधिकार के बारे में चर्चा। 108 में संयुक्त अधिवेशन वह बुलाने का काम करेंगे विशेष उपस्थिति में यह राष्ट्रपति के द्वारा, लेकिन उस अधिवेशन की अध्यक्षता करेंगे स्पीकर, लोकसभा के अध्यक्ष। अनुच्छेद 110 में धन विधेयक, ये प्रश्न काफ़ी बार पूछा जा चुका है। 112 में बजट, बजट का एक बार वर्णन, वही 112 में लेखा अनुदान, 116 में, फिर है 117 में वित्त विधेयक का वर्णन किया गया है।
सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेद 124 जो कि सुप्रीम कोर्ट का गठन का वर्णन करता है, 131 आरंभिक अधिकार के बारे में, एक सौ सैंतीस अनुच्छेद न्यायिक पुनर्वलोकन जो कि काफ़ी चर्चित भी रहा है इस बार, एक सौ सैंतीस अनुच्छेद न्यायिक मतलब फिर से वो न्याय को पुनः अवलोकन किया जा सके। एक सौ तैंतालीस जो पहले भी पढ़े, राष्ट्रपति को सलाह दे सकता है सुप्रीम कोर्ट। फिर है महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल, अनुच्छेद छिहत्तर के अंतर्गत वर्णन है, राष्ट्रपति द्वारा महान्यायवादी का नियुक्ति होगा। और 148 अनुच्छेद के अंतर्गत नियंत्रक एवं और महालेखा परीक्षक के भी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी। यह जो कि नियंत्रण नियंत्रक महालेखा परीक्षक होते हैं, तो जितने भी बजट्स जिस संदर्भ में पास किया गया है वह बाद में उस पर नियंत्रण करना, उसको आ, लेखा जोखा ध्यान रखना और उसका जांच करना, जिससे ही तो सारे घोटाले को बारे में भी पता चलता है। आपात उपबंध ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये कितने बार प्रश्न आ चुके हैं। भाग 18 में वर्णन है। अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपात, कभी युद्ध, गृह युद्ध और विभिन्न है ना कारणों के कारण से राष्ट्रीय आपात की घोषणा की जाती है। यह अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन, जब कोई राज्य का संवैधानिक वहाँ कोई मुख्यमंत्री अगर ना बना हो तो वह तत्काल में राष्ट्रपति शासन के अंतर्गत वहाँ प्रावधान किया गया है। 360 वित्तीय आपात, अनुच्छेद 20, अनु भाग 20 संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत, मतलब फिर से हम संशोधन पुनः कर सकते हैं। पिछले मैंने वीडियोस में बताया है कि विदेशी स्रोत किस देश से लिया गया है संविधान संशोधन की प्रक्रिया, यह जा करके आप देख सकते हैं। अनुच्छेद 324 निर्वाचन आयोग की शक्ति के बारे में है। अनुच्छेद 243 और 243 के क से 243 के न तक जो कि पंचायतों के संबंध में प्रावधान है। और एक महत्वपूर्ण है भाग 17 अनुच्छेद 343 जिसमें वर्णन किया गया है संघ की राजभाषा देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी होगी।